जो भी कुछ होता है वो जीव के भले के लिए होता है और जीव के सच्चे पती तो स्रीकृष्ण ही है उनको जगत पती कहा गया है जगत पती के होते बहला कौन विद्वा है विद्वा तो वो न जिसने स्रीकृष्ण को पते नहीं माना कोई भी मनुष्य इस्त्री होचे पुर्ष आत्म सुरूप से सब निध्य सकhिया है प्रिया प्रितन की और इसकी अनभूती होती है मैंने संतों से सीखा और मैं उसका अभ्यास कर रहा हूं मुझको रस आने लगा जब मैं चिंतन करता हूँ निकुंज का मैं भूल जाता हूँ देगत भावन ही नहीं रहत ये इस्त्वी पुर्ष का तो शरीर है आत्मों में तो लिंग भेद रही बिल्कु सखी भाव से मैं ऐसा खो जाता हूँ मुझको बाहर की भी सुध नहीं रहते वो जो सुख है उस सुख के सामने भला ये संसारिक सुख और दुख का महत्वी क्या रह जाता है हर आत्मा सदा सुवागिन है कभी भी आत्मा अनाथ नहीं होती बस भगवान से बना के नहीं रखती इसलिए दुख पा रही है स्रीकृष्ण इसके नित्या पती है इसलिए स्रीकृष्ण का एक नाम जगत पती है